नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूं आप लोग बहुत अच्छे हो। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं इंडियन आर्मी ओपन रैली भर्ती 2022 के बारे में। देखिए आप लोगों का दोस्तों बहुत कमेंट आ रहा था, सर आर्मी के नेक्स्ट वैकेंसी जो अपकमिंग वैकेंसी है वो कब आ रही है, उस पर बात कीजिए। देखिए उसके बारे में हम विस्तार से बताएंगे दोस्तों। आर्मी की जो ओपन रैली है, जो भर्ती होती है, बहाली होती है, इसी साल कब देखने को मिलेगी, सारा ए टू जेड आपको जो प्रक्रिया है वो बताएंगे। देखिए आपको पता है अभी सरकार ने दोस्तों क्या किया है, टूर ऑफ ड्यूटी नामक एक नया स्कीम दोस्तों अग्नि agnipath प्रवेश योजना लागू किया है। उसके बारे में डिटेल से समझिएगा क्या है दोस्तों, उस पर क्या बेनिफिट होगा, क्या उसका नुकसान है, सारा ए टू जेड आपको जानकारी मिलेगी। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों सबसे पहले हमारा मेन टॉपिक है इंडियन आर्मी रैली की जो ओपन बहाली है सर वो कब देखने को मिलेगी, आप लोगों का कमेंट आ रहा था। उससे पहले आप दोस्तों समझिएगा टूर ऑफ ड्यूटी क्या है, इसी से आपका जवाब मिल जाएगा कि वैकेंसी कब आ रही है, रैली कब से स्टार्ट हो रहा है सारा राज्य का, जैसे कि बिहार का, छत्तीसगढ़, राजस्थान, मतलब भारत के तमाम जितने भी राज्य हैं सर, सब राज्यों का कब से स्टार्ट होने वाला है। पहले टूर ऑफ ड्यूटी के बारे में समझ लीजिएगा, आपको जानकारी मिल जाएगी। आपको पता है कि आर्मी ने दोस्तों, सरकार ने कहा है कि तीन साल के लिए दोस्तों, कितने साल के लिए, तीन साल के लिए भारत के जो युवा हैं उनको आर्मी में दोस्तों नौकरी दी जाएगी, जॉब दी जाएगी, ठीक है। तीन साल के लिए ये बताया गया है, आपको भी पता होगा, आपने नहीं सुना है तो आप समझ लीजिए। देखिए टूर ऑफ ड्यूटी दोस्तों इस पर, आ, योजना का नाम रखा गया है agnipath प्रवेश योजना। इस योजना में दोस्तों क्या कहा गया है, तीन साल तक आर्मी में दोस्तों आप लोगों का सिलेक्शन होगा, ठीक है। तीन साल के लिए युवाओं का सिलेक्शन किया जाएगा। अब सवाल उठता है कि चलो तीन साल के मात्र दोस्तों आप लोग सवाल भी पूछ सकते हैं कि तीन साल में क्या होगा, आर्मी का जॉब तो परमानेंट है, तीन साल में इसमें क्या फायदा होगा, उसके बाद आपको बाहर निकाल देगा तो क्या फायदा होगा, तीन साल हम क्यों बर्बाद करें इसमें, ठीक है। बेसिक सवाल है, आप लोग भी दिमाग में आ रहा होगा सवाल, तीन साल के लिए हम क्यों करें, हमारा पूरा तो फ्यूचर बर्बाद हो जाएगा। क्या दोस्तों जो रेगुलर आपका वैकेंसी है वो नहीं आएगा क्या, इसी के थ्रू आपका सारा सिलेक्शन आगे के जितने भी सिलेक्शन है वो किया जाएगा, सारा जवाब मिलेगा। देखिए टूर ऑफ ड्यूटी जैसे हमने आपको समझा दिया, तीन साल के लिए सरकार ने agnipath प्रवेश योजना के तहत दोस्तों तीन साल के लिए आप लोगों का भर्ती करने का प्लान बनाया। पहले इसका फायदा और नुकसान समझ लीजिएगा क्या है दोस्तों। सबसे पहले हम आपको बात करते हैं इसके फायदे के बारे में, क्या है फायदा। देखिए सरकार का ज़्यादा फायदा है, ठीक है, सरकार का फायदा है और आर्मी का भी फायदा इसमें है, ठीक है। बच्चों का नुकसान है, नुकसान पर भी बात करेंगे। देखिए फायदा क्या है, एक सोल्जर को दोस्तों, एक सोल्जर को पूरा ट्रेनिंग से लेकर दोस्तों जितना ज़िंदगी भर दोस्तों जितना भी उनका रिटायरमेंट तक पूरा खर्च करना कितना आता है एक सोल्जर का पूरा खर्च, पेमेंट हो गया, उसके बाद दोस्तों उनका जो पेंशन होता है वो सब दे के, उसके बाद आपका ट्रेनिंग सारा करके कम से कम दोस्तों ग्यारह से बारह करोड़ रुपया, ग्यारह से बारह, देखिए ग्यारह से बारह करोड़ रुपया खर्च होता है।
ठीक है, ग्यारह से बारह करोड़ रुपया आप लोगों का खर्च होता है। समझ लीजिए एक सोल्जर को ट्रेनिंग देने में, समझ लीजिए सरकार को कितना खर्चा आता है ए टू जेड दोस्तों, मतलब शुरू से लेकर अंत तक। लेकिन दोस्तों ये अगर तीन साल के लिए ही सरकारी योजना लाती है तो ये दोस्तों जो खर्च है नब्बे लाख, ठीक है, कितना, नब्बे लाख मात्र बच जाएगा, ठीक है, नब्बे लाख हो जाएगा। तो समझ लीजिए दोस्तों ग्यारह करोड़ सरकार का फायदा होगा, क्योंकि इसमें पेंशन भी नहीं देना पड़ेगा। क्योंकि दोस्तों जो परमानेंट होता है, सोल्जर का हो, क्लर्क का हो, ट्रेड्समैन का हो, ठीक है, उसमें दोस्तों पेंशन भी होता है। आर्मी में पेंशन है, एयरफोर्स नेवी में आपको पता है कि पेंशन भी मिलता है, ठीक है, रिटायरमेंट के बाद। लेकिन तीन साल में दोस्तों पेंशन भी नहीं होगा, तो सरकार को ये फायदा है। आर्मी को फायदा क्या है? आर्मी को फायदा क्या है कि यंग लड़कों को लेगा, अठारह से मान के चलो लेता है साढ़े सत्रह से, हम अठारह ही मान के चलते हैं, चलो अठारह से ये लेगा, अठारह से इक्कीस साल तक के एज के युवाओं को लेगा। तो आर्मी को ये फायदा हो गया कि जो यंग जनरेशन के बच्चे हैं वही केवल आर्मी में जाएंगे। अठारह से इक्कीस साल के किए, इक्कीस के बाद वो उनको हटा दिया जाएगा, ठीक है, उनको भेज दिया जाएगा, चलो आप लोग हट जाओ, ठीक है। उसके बाद फिर नया अठारह से इक्कीस साल लड़के आएंगे तो आर्मी में दोस्तों जो जवान बच्चे हैं वही जाएंगे। जवान बच्चों आपको पता है जो जवान होते हैं उनको फुर्ती चुस्ती सारा कुछ होता है, ठीक है। तो ये दोस्तों आर्मी को फायदा हुआ, सरकार को पैसे की बजट हो गया, ठीक है, तो ये फायदा है। देखिए अब नुकसान क्या है, आप लोगों का स्टूडेंट का नुकसान क्या है वो समझिएगा। नुकसान ये है दोस्तों, हम तीन साल जॉब करेंगे, उसके बाद हम उसके बाद हम कहाँ जाएंगे, क्या करेंगे उसके बाद फिर, ठीक है। अठारह से इक्कीस साल चलो हमने लगा दिया, जी जान से देश की सेवा में हमने लगा दिया, उसके बाद हम करेंगे क्या, ठीक है। देखिए इसका इसका नुकसान भी है और फायदा भी है। देखिए करने का तो बहुत ऑप्शन है। ऑप्शन क्या है कि दोस्तों आपको समझिएगा। सबसे पहले इसमें आपको जो प्राइवेट सेक्टर है दोस्तों, प्राइवेट सेक्टर में बहुत सारा पोस्ट आता है, ठीक है। जैसे गार्ड का पोस्ट हो गया, बैंक में गार्ड का पोस्ट होता है, वो पोस्ट आपको मिल जाएगा। तो बहुत सारे बच्चे कहेंगे सर हम गार्ड में क्यों जाएंगे, तो आर्मी का छोड़ के दोस्तों, सोल्जर छोड़ के हम गार्ड का ड्यूटी करेंगे। बेसिक आपका सवाल बनता है और सवाल आपको वाजिब भी है दोस्तों, ठीक है। लेकिन दोस्तों क्या होता है, इससे बहुत सारे बच्चों का मौका मिलेगा। कहने का मतलब क्या है, अगर हम रेगुलर पंद्रह साल का अगर हम आर्मी अगर ले लेते हैं, क्लर्क का जो ड्यूटी होता है या सोल्जर का पंद्रह साल के मान के चलो एवरेज ड्यूटी है, ठीक है, पंद्रह साल ड्यूटी करते हैं, पंद्रह साल में एक व्यक्ति को मिलता है। अगर तीन साल वही ड्यूटी मतलब दे दी, बांट दिया जाए तो पांच बच्चों का सिलेक्शन होगा जितने के एक एक का सिलेक्शन होता है। मान के चलो पंद्रह साल एक व्यक्ति जब ड्यूटी करता है, वही तीन तीन साल बांट दिया जाए तो पांच बच्चों का सिलेक्शन होगा, ठीक है। तो पांच बच्चों का सिलेक्शन होगा, यानी ज़्यादा बच्चों का चांस मिलेगा दोस्तों, ठीक है, ज़्यादा बच्चों का चांस मिलेगा। तो ये दोस्तों एक फायदा हो सकता है बच्चों की दृष्टि से, ठीक है। तो ज़्यादा बच्चों का सिलेक्शन होगा, ज़्यादा बच्चे जाएंगे, समझ लीजिए, ये बात को समझ लीजिए, तो ये फायदा है, ठीक है। इसके बाद और दोस्तों जैसे कि बता दें, तीन साल ड्यूटी के बाद आपको प्राइवेट गार्ड वगैरह का जॉब मिल जाएगा। प्राइवेट सेक्टर में बहुत सारा आपका ऑप्शन खुल जाएगा दोस्तों, ठीक है, उसमें भी जॉब कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको पता है कि आर्मी नेवी जो है एयरफोर्स के अलावा दोस्तों।
अगर दोस्तों आपका भी सपना है सरकारी नौकरी पाने का और अपने माँ बाप का नाम रोशन करने का, पर दोस्तों आप अपने घर के आर्थिक स्थिति के कारण सरकारी नौकरी की तैयारी नहीं कर पा रहे हैं, तो एग्जामपुर के दोस्तों विवेक सर आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन लाने वाले हैं। 17 अप्रैल सुबह 11 बजे सेशन का नाम है दोस्तों जले की जीत की मिसाल। सेशन देखने के बाद जो बच्चे अपने परिवार की आर्थिक स्थिति के कारण दोस्तों सरकारी जॉब की तैयारी नहीं कर पा रहे हैं तो उनको लाभ होगा। आप चाहें दोस्तों कोई भी सरकारी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या फिर करने के सोच रहे हैं तो सेशन को दोस्तों आप जरूर देखिएगा। ये सेशन आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। आप दोस्तों एग्जामपुर के YouTube चैनल पर भी जाकर सेशन को देख सकते हैं या फिर मैंने वीडियो को डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में दोस्तों लिंक आपको प्रोवाइड करवा दिया है, वहां पर क्लिक करके भी दोस्तों सेशन को ऑन कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं और दोस्तों रिमाइंडर को ऑन कर सकते हैं। देखिए रिमाइंडर ऑन करने से फ़ायदा ये होगा ताकि जैसे ही दोस्तों 17 अप्रैल सुबह 11 बजे सेशन दोस्तों लाइव हो आपको नोटिफिकेशन मिल सके। लिंक दोस्तों कमेंट और डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो एस एस सी जी डी का वैकेंसी होता है जिसमें सी आर पी एफ है, सी I S F है, I T B P, B S F, बहुत सारे दोस्तों जो पारा, पारा मिलिट्री फोर्स है उनका उम्र कितना मांगता है। जनरल कैंडिडेट का 18 से 23 साल, ठीक है, इसके बाद 18 से 25 ऐसे ऐसे मांगते जाता है कैटेगरी वाइज ओबीसी का, एससी एसटी का, ठीक है। तो आप 21 साल में अगर रिटायर हो जाते हैं इससे, तो इसमें भी दोस्तों पैरामिलिट्री फोर्स है, बीएसएफ, सीआईएसएफ, सीआरपीएफ, उसमें आपको हो सकता है फायदा हो जाए, ठीक है। उसमें आपको उसका जो बच्चे 3 साल रिटायरमेंट होकर बाद आते हैं उनको बेनिफिट मिल जाएगा। जाहिर सी बात है कि इसमें प्राथमिकता उन्हीं बच्चों को दी जाएगी जो आर्मी से पास होकर गया हो, ठीक है, मतलब आर्मी से रिटायर होकर गया, 3 साल का जो टूर ऑफ ड्यूटी है उससे रिटायर होकर गया, तो ये एक बेसिक फायदा है, ठीक है। तो ये दोस्तों आपको हो सकता है फायदा मिल जाए, तो फायदे भी है नुकसान भी है, ठीक है। नुकसान ज़्यादा है, ठीक है, नुकसान ज़्यादा छात्रों की दृष्टि से अगर देखें दोस्तों तो नुकसान ज़्यादा है, क्योंकि बहुत सारे छात्र परमानेंट आर्मी का जुनून होता है, देश सेवा करने की भावना होता है, वो हमेशा के लिए जाना चाहते हैं आर्मी की सेवा करना, देश की सेवा करने के लिए, ठीक है। तो ये फायदा और नुकसान है। ये दोस्तों जैसे कि हमने आपको बताया agnipath प्रवेश योजना, ये सरकार बहुत जल्द लागू करने वाली है। देखिए ये योजना है ना दोस्तों, इसका 80% कार्य हो गया है। जो जो कागज का काम होता है, जैसे जैसे ऑफिस वाला काम, जैसे दफ्तर का जो ना कागज कागजात का जो काम हो गया, मतलब जो पेपर वर्क होता है वो समझिएगा स्पष्ट भाषा में, सरल भाषा में जो पेपर वर्क होता है, ठीक है, क्योंकि कानून बनाना पड़ता है। तो 80% लगभग कार्य खत्म है, 20% काम बाकी है। जैसे वो खत्म होगा आपको ये देखने को मिलेगा, आप लोग भी जा सकते हैं अगर आपकी योग्यता है तो, ठीक है। तो क्या योग्यता मांगेगा अलग से नोटिफिकेशन आएगा, इसे हम आगे बताएंगे आपको, ठीक है। देखिए दोस्तों ये आपने समझ लिया। देखिए इसके अलावा देखिए 80% जैसे हमने बताया दोस्तों काम खत्म हो गया। ये बहाली आपको नेक्स्ट मैं आप लिख देता हूँ, ठीक है, नेक्स्ट आपको 2 से लेकर 3 महीनों में M O N T H, दो से तीन महीने में यह योजना आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। ये योजना जैसे लागू होती है दोस्तों, देखिए इसमें से क्या करेगा, देखिए मान के चलो तीन साल के लिए बच्चों को बुलाया जाता है, ठीक है, सौ बच्चों को बुलाया जाता है, एग्जाम्पल के तौर पर समझिएगा, सौ बच्चों का तीन साल के लिए agnipath योजना से बुलाया गया। हो सकता है कि दोस्तों जब ये योजना लागू किया जाए, सौ परसेंट बच्चों को बुलाया जाए, तो ये तीन साल के लिए, जब ये वैकेंसी दो से तीन महीने बाद आएगी तो ये जो जो रेगुलर वैकेंसी है, ये वाला जीडी का जो बहाली के तहत दोस्तों जो ओपन रैली होता है उसका भी दोस्तों इसमें सिलेक्शन कर दिया जाए बच्चों का, ठीक है, जो परमानेंट बच्चे हो, उसी टाइम दोस्तों ये भी वैकेंसी ओपन हो जाएगी। बात समझ रहे हैं आप? फिर समझाता हूँ। जब ये वाला परियोजना लागू होगा दो से तीन महीने बाद दोस्तों, आज से, अभी क्या चल रहा है अप्रैल के महीना, अप्रैल में तो नहीं आएगा, पता नहीं वीडियो आप कब देख रहे हैं दोस्तों, मैं वीडियो बना रहा हूँ आज दोस्तों पंद्रह तारीख, ठीक है, पंद्रह अप्रैल को, आज से तीन महीने जोड़ लीजिएगा, ठीक है, लगभग तीन महीने चार महीने ज़्यादा ज़्यादा होगा, चार महीने हो सकता है, ठीक है। तो मान के चलो सौ बच्चों का बुलाता है तीन साल वाले ड्यूटी के लिए, उसी टाइम दोस्तों ये वैकेंसी जो है ओपन रैली वो भी स्टार्ट कर देगा, क्योंकि देखिए परमानेंट हो सकता है तो बच्चे ना जाए, दूसरा जो आपका तैयारी करते हैं बच्चे तो वो क्यों तीन साल के लिए जाएंगे, हो सकता है नहीं जाए। देखिए ये तो चालू होगा ही होगा, उसी टाइम ये रेगुलर वैकेंसी, देखिए हो सकता है जो आपका तीन साल वाला है उसमें से चालीस परसेंट बच्चों का सिलेक्शन करे और बाकी साठ परसेंट बच्चों का सिलेक्शन दोस्तों रेगुलर वैकेंसी से करे, जो आपका बहाली होता है। समझ गए बात को? हो सकता है कि ये दोस्तों जो चालीस परसेंट हमने बताया, तीस से लेके तीस से लेके पचास परसेंट संभावना ये है कि जो तीन साल के लिए बोला है आपको, ठीक है, बाकी जो संभावना है फिफ्टी परसेंट के आसपास मान के चलिए, फिफ्टी परसेंट दोस्तों आपका रेगुलर स्टूडेंट को बुलाएगा, यानी आपका परमानेंट जॉब लगेगा, ऐसे करेगा। तो जो ये बहाली आपको प्रक्रिया समझ गए, जब ये वाला बहाली आएगा तो ये भी वाला बहाली आएगा आपका, क्लियर दोस्तों, दोनों साथ में बहाली आ जाएगा। हो सकता है परसेंटेज में बात देगा फिफ्टी परसेंट रेगुलर वाले और फिफ्टी परसेंट तीन साल के लिए ये कर सकता है। बात समझ गए दोस्तों? तो बहुत जल्द वैकेंसी आने वाली है, हर एक राज्य का आएगा दोस्तों, ठीक है, एक राज्य का नहीं, हर एक जगह पर दोस्तों ओपन रैली स्टार्ट हो जाएगा तीन महीने बाद, ठीक है। तो ये दोस्तों आपको बताना था। कुछ और देखिए समझिएगा रैली के बारे में। सबसे पहले फिजिकल टेस्ट के डिटेल्स के बारे में समझिएगा। हाइट आपका एक सौ सत्तर सेंटीमीटर जीडी के लिए मांगता है, ठीक है, क्लर्क के लिए कम मांगता है, ठीक है, जीडी के मैं बता रहा हूँ। वेट मिनिमम पचास के जी होना चाहिए। मेल का केवल चेस्ट की बात करें दोस्तों सतहत्तर से लेके 82 होना चाहिए, मतलब जितना उससे पाँच आपको फुलाना है, ठीक है। एज साढ़े सत्रह से इक्कीस साल मांगता है, ठीक है। उम्र में छूट का बहुत चर्चा चल रहा है कि सर तीन साल, तीन साल, दो साल, तीन साल आपका उम्र बर्बाद हो गया है कोविड कोरोना के कारण दोस्तों, ठीक है, बहाली आया ही नहीं है। तो बहुत सारा बच्चों का जो एज है दोस्तों वो एज बढ़ के कारण वो एज बढ़ गया है, तो उन लोगों का दोस्तों एज खत्म हो गया है। तो क्या छूट मिलेगा? देखिए हो सकता है कि आपका छूट दे दिया जाए दो साल का, देखिए ये दोस्तों हंड्रेड परसेंट श्योर इसमें नहीं है, ठीक है। फिफ्टी फिफ्टी परसेंट आशा रखिएगा, हो सकता है, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, ठीक है। तो ये भी दोस्तों कंडीशन अप्लाई है इसमें। तो देखिए छूट मिलता है कि नहीं, कि हमारी मांग है, अगर सरकार का कोई व्यक्ति वीडियो देख रहा है दोस्तों तो जरूर छूट दो, क्योंकि छात्र का दोस्तों दो साल तीन साल पिछला बर्बाद हो गया है, ठीक है, तो जरूर छूट मिलनी चाहिए, ठीक है। इसमें रेस कितना होता है, वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर। रेस के बारे में ध्यान समझिएगा, जो लिखा है वो उस पर मत जाइएगा, मैं आगे बताता हूँ। देखिए वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर होता है, पाँच मिनट तीस सेकंड के अंदर आप रनिंग करते हैं तो आपको साठ नंबर मिलता है, ठीक है। पाँच मिनट इकतीस सेकंड से लेकर दोस्तों पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड के बीच आते हैं तो आपको अड़तालीस नंबर मिलता है, ठीक है। तो इस पर मत जाइएगा दोस्तों, आर्मी रैली में जो रैली होता है उस पर समझिएगा, ये 400 मीटर का ग्राउंड है, समझ लीजिएगा कितना मीटर का है, 400 मीटर का ग्राउंड है। इसमें दोस्तों कम से कम आ, एक बैच में कम से कम दोस्तों 400 बच्चों का रनिंग होता है, 400 बच्चों का रनिंग होता है। जो बच्चे यहाँ से मान के चलो रनिंग स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, ये रनिंग है यहाँ से, मान के चलो ये बच्चे हैं, जो बच्चे आगे लगे रहते हैं उनको ज़्यादा बेनिफिट होता है, क्योंकि वो दोस्तों देखिए ये रनिंग यहाँ से स्टार्ट है, ये पीछे जितना ये डिस्टेंस हो गया दोस्तों, ये वाला डिस्टेंस यही सौ मीटर का हो जाता है, ये वाला डिस्टेंस, ठीक है। तो ये मान चलो आगे बच्चा सौ मीटर आगे, ये पीछे है, तो उसी में दोस्तों होता है जो आगे लग गया, जिसका स्टेमिना है, जो दोस्तों ज़्यादा प्रैक्टिस है, वही ज़्यादा चांस रहता है कि आगे आए। तो आर्मी रैली सबसे पहले क्या करता है, चार सौ एक बच्चों के एक बार में बैच में जोड़ाता है, ठीक है। दस बच्चे को सिलेक्शन करता है, ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह बच्चों का सिलेक्शन, टॉप फाइव ले लेगा, पाँच छः का आपका आपका ले लेगा एक्सीलेंट में, ठीक है। एक्सीलेंट यानी आपका साठ नंबर वाले में, बाकी का ले लेगा दोस्तों दस नंबर लड़कों का आपका गुड में, तो अड़तालीस नंबर मिलेगा। ये नहीं कि चार सौ बच्चों का जितना समय वो समय नहीं देता है, जो पहले आगे उस बैच में दोस्तों टॉप पंद्रह लड़के उनका ही सिलेक्शन होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसमें दोस्तों क्या करता है, पुलअप्स आपको करना होगा, यानी कि बीम दोस्तों आपको मारना होगा। दस पुलअप करते हैं तो चालीस नंबर, ठीक है, दस से कम में डिस्क्वालीफाई भी कर सकता है, ठीक है। तो ये लेता ही नहीं है, क्योंकि दस में दोस्तों इतना तादाद होता है बच्चों का, कम वाला का क्यों ले, बाद में अगर छट छटाना है तो पहले क्यों ना छाट दे वो, ठीक है। तो दस आपको मिक्स में मारना होगा, हालांकि मैंने लिख दिया नौ करते हैं तो तैंतीस नंबर है, दस करते हैं तो चालीस नंबर, आठ सात छः ऐसे करते हैं तो सत्ताईस इक्कीस सोलह नंबर मिलेगा। नौ फीट का आपका गड्ढा कूदना होता है, ये थोड़ा सा यहाँ पे दोस्तों मीटर गया है, नौ फीट अगर कूदते हैं तो गड्ढा कूदना होता है। उसके बाद दोस्तों बैलेंसिंग बीम होता है। बैलेंसिंग बीम क्या होता है, आपने देखा होगा दोस्तों, थोड़ा सा ऐसे टेढ़ा आपको बनाया होता है, उस पर चलना होता है बैलेंस के लिए, आपको नीचे गिरना नहीं होता है, ऐसे टेढ़ा बनाया होता है, इस पर पैर रख के ऐसे चलना होता है, तो वो होता है बेसिक सा चीज़ होता है। उसके बाद मेडिकल होता है, पेपर भी होता है, मेडिकल भी होता है। तो ये दोस्तों आपने समझ गया पूरा क्या है दोस्तों टूर ऑफ ड्यूटी, कब इसका फायदा नुकसान, फिर योजना के बारे में ए टू जेड आपको मैंने बता दिया, क्या फायदा है क्या नुकसान है, वैकेंसी कब आ रही है, तो आज से तीन महीने बाद दोनों साथ में दे दिया। हो सकता है कि इसमें का दोस्तों फिफ्टी परसेंट कर दे, फिफ्टी परसेंट रेगुलर वाले और fifty percent call of duty वाले, यानी agnipath yojana वाला, ये दोनों कर सकता है, ठीक है। बात को समझ गए दोस्तों। कोई सवाल हो, कोई डाउट हो तो कमेंट के माध्यम से आप लोग पूछ लीजिएगा। नए लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। धन्यवाद।